नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी के अपडेट शेयर करने वाला हूँ, तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लेना। तो चलो देख लेते हैं कौन सा कौन सा कंपनी है इस वीडियो के अंदर। फर्स्ट कंपनी जिसका नाम है इन्फोसिस। देखिए फाइनली पिछले दिनों में जब मार्केट क्लोजिंग हुआ तो अब एक बिग नेगेटिव मतलब Nifty वन परसेंट से भी ज़्यादा क्रैश होकर, मतलब वन परसेंट से ज़्यादा डाउन होकर क्लोजिंग हुआ और उस जगह पे इन्फोसिस जैसे कंपनीज पॉजिटिवली क्लोजिंग हुआ। क्यों? क्योंकि कंपनी का फाइनली रिजल्ट आ चुके थे। तो रिजल्ट किस तरीके से हुआ, चलो एक झलक मैं आपको दिखा दूं। देखिए जो आशा किया जा रहा था कि रिजल्ट पॉजिटिव होने का चांसेस है, उसी तरीके से रिजल्ट पॉजिटिव हुआ। हाँ, बहुत ज़्यादा ग्रोथ नहीं हुआ, फिर भी देखिए 37,900 से लेकर 39,300 तक कंपनी का सेल्स दिखा, मतलब सेल्स में एक पॉजिटिविटी हुआ और क्वार्टर बेसिस में भी कंपनी का सेल्स बढ़ता हुआ देखने को मिले। अब एक्सपेंस को मिटाने के बाद नेट प्रॉफिट देखिए 5,900 करोड़ से 6,300 करोड़ बना। चलो इसको देखकर आप तो खुश रहे होंगे, मगर अल्टीमेटली खुश होने का कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि कंपनी क्वार्टर्स को बीट ही नहीं कर पाए, मतलब एस्टीमेट को कंपनी ईयर ऑफ ईयर को बीट कर पाए और क्वार्टर ऑफ क्वार्टर बेसिस को कंपनी एस्टीमेट को बीट नहीं कर पाए। और इसी कारण के वजह से शेयर में पिछले दिनों में गैप अप में तो ओपन हुआ, क्लोजिंग कहाँ पे हुआ, नीचे साइड में। तो इस चीज़ों को पहले समझना पड़ेगा। देखिए अगर एस्टीमेट दोनों तरीके से बीट होता तो ऑब्वियसली वो गैप अप पे ओपन होता और हाई लेवल में ही क्लोजिंग होता, मगर हुआ कुछ ऐसा कि कंपनी गैप अप में ओपन तो हो गया, ओपन यहाँ पे हाई में हुआ और क्लोजिंग लो में हुआ। मतलब क्या है, मतलब कंपनी अच्छा खासा रिजल्ट करने के बाद भी खुद के एस्टीमेट को बीट नहीं कर पाया। और इसलिए बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशन ये भी बता रहे थे कि कंपनी आईटी सेक्टर में इस बार रिजल्ट तो अच्छा आएगा मगर एस्टीमेट को मिसिंग कर सकते हैं। तो फाइनली इन्फोसिस के ऊपर एस्टीमेट मिसिंग होता देखने को मिले। तो क्वेश्चन यहाँ पे ये है कि एस्टीमेट मिसिंग हुआ है तो क्या कंपनी, अ, अ, गिरते चले जाएंगे? बिल्कुल नहीं। देखिए पहली बात, कंपनी के ऊपर एक, एक पैटर्न मुझे देखने को मिला था, एक शोल्डर, उसके बाद बिग हेड, उसके बाद शोल्डर बना। फाइनली ब्रेकआउट हुआ। ब्रेकआउट होने के बाद कंपनी एक स्ट्रांगली इसका जो लाइफ टाइम हाई था, सॉरी एक स्विंग हाई था और एक गैप अप हाई था, उस गैप अप को फुलफिल किया। उसके बाद देखिए कंपनी के ऊपर बिग करेक्शन हुआ, फिर से कंपनी उस लेवल को ब्रेकआउट किया और फाइनली वो टारगेट के आसपास जाने की कोशिश कर रहे हैं। और वो टारगेट कहाँ तक बना है, जिसका लाइफ टाइम हाई है उसी लाइफ टाइम हाई के ही आसपास बने हैं। मतलब ज़्यादा पॉसिबिलिटी यही है कि कंपनी आगे बढ़ने का पोटेंशियल होने का चांसेस ज़्यादा है। तो मुझे लगता है जो सिचुएशन बना है उसी सिचुएशन के बेसिस में कंपनी आगे बढ़ सकते हैं, कंपनी में जर्नी हो सकते हैं। तो इन्फोसिस के ऊपर अगर म्यूचुअल फंड के बारे में बात करूँ तो म्यूचुअल फंड क्या कर रहा है वो सबसे पहले आपको देखना चाहिए, क्योंकि म्यूचुअल फंड ने लास्ट फोर मंथ्स में मार्च, अप्रैल, मई, जून, इस चारों मंथ में कंपनी के ऊपर अच्छा खासा क्वांटिटी एडिंग किया, अच्छा खासा क्वांटिटी यहाँ पे बाई किया। इस अच्छा खासा क्वांटिटी बाई होने के कारण कंपनी में एक पॉजिटिवली यहाँ पे ग्रोथ देखने को मिला। तो सोचिए एक बात इस, इस बारे में कि कंपनी के ऊपर जो ग्रोथ है वो लगातार एक पॉजिटिवली ग्रोथ देखने को मिले है। अभी इस कंपनी के ऊपर जो लोग सोच रहे हैं कि अभी क्या करूँ, देखिए उसके लिए बता दूँ, आ, मैं इस कंपनी के ऊपर पॉजिटिव हूँ और मेरा जो टारगेट लेवल है वो मैं पहले डिस्कशन कर चुका हूँ। जहाँ पे मेरा एंट्री बना है वहाँ से अगर टारगेट तक बने तो 23% के आसपास टारगेट बनेगा। पहले भी इन्फोसिस के ऊपर जब लोअर साइड में ट्रेड बना था, जब नीचे आए थे गैप डाउन में, तब भी मैंने एंट्री लिया था, तभी मैंने आपके साथ शेयर किया और फाइनली इस बार भी एंट्री लिया, आपके साथ शेयर किया। देखिए मेरा बार बार इस तरीके से टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स को शेयर करने का मेन मकसद यही है कि आप भी इस टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स को एटलीस्ट 10 साल बैक टेस्टिंग करें, आप इस इस स्ट्रेटजीज को सीखें, इस स्ट्रेटजीज को सीख कर आप खुद ही आप कॉन्फिडेंस लेवल बिल्ड करें कि हाँ इस स्ट्रेटजीज में दम है, इसमें काम करके आप पैसा कमा सकते हैं। ऐसे नहीं कहूँगा कि यहाँ पे 100% प्रॉफिट होगा, मार्केट में 100% प्रॉफिट कभी नहीं होता है, आपको कुछ ना कुछ कंपनीज के ऊपर लॉसेस लेना पड़ेगा। हाँ, उसका परसेंटेज बहुत कम होना चाहिए। इसके लिए आपको स्ट्रेटजीज के ऊपर भरोसा करने से पहले आपको बैक टेस्टिंग करके देखना होगा। तो मेरे ओपिनियन को एज ए रिकमेंडेशन के हिसाब से मत लेना, मेरे ओपिनियन को आप एज ए स्टडी पर्पस में लेना। नेक्स्ट कंपनी उसका नाम है CESC। देखिए मैं हमेशा आपको चीख चीख कर यही बोलता रहता हूँ कि जब भी कोई स्ट्रैटेजी बनता है, मान के चलिए यहाँ पे कप विद हैंडल पैटर्न्स बने और इसका टारगेट कुछ इस तरीके से लेवल में है, जब ब्रेकआउट हुआ इस टारगेट तक गया, तो यहाँ पे जो बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशन ने इस पैटर्न्स को फॉलो करके एंट्री लिया था, तो जब टारगेट होगा क्या वो रुके रहेंगे? बिल्कुल नहीं, वहाँ पे प्रॉफिट बुक करेगा। तो प्रॉफिट बुक होने के बाद ही वहाँ से बिग क्रैश होने का चांसेस है। तो ये मैं बार-बार बोलते बोलते थक चुका हूँ, आज मैं उसका प्रूफ भी करके दिखाऊंगा। ऐसे बहुत बार मैं आपके साथ शेयर किया हूँ, तो फाइनली आज भी देख लीजिए किस तरीके से सिचुएशन बना। देखिए क्या बना था, एक कप बने, उसके बाद एक बार, दो बार, तीन बार, तीन बार हैंडल बने। फाइनली क्या हुआ, ब्रेकआउट हुआ और शानदार तरीके से अब कंफर्मेशन होने के बाद टारगेट का अचीव किया। और टारगेट कितना था, करीबन 26%। और टारगेट अचीव होने के बाद क्या हुआ, कंपनी के ऊपर देखिए कंटिन्यूसली एक सेलिंग प्रेशर देखने को मिला। कंटिन्यूसली आप खुद ही देख सकते हैं, कंटिन्यूसली एक सेलिंग प्रेशर देखने को मिला। और जिस तरीके से सेलिंग प्रेशर देखने को मिला है उस बेसिस में मुझे लगता है नेक्स्ट जो सपोर्ट लेवल है उस लेवल तक आने का चांसेस है, जो लेवल निकल कर है 149। क्योंकि मुझे कुछ दोस्तों ने कमेंट्स किया, सर मैं, मैं आ, इस कंपनी के ऊपर टॉप लेवल में बाई किया हूँ तो मैं क्या करूँ। देखिए आप जब बाई करते हैं ना, आपको सबसे पहले दो क्वेश्चन पूछना है। पहली बात, आपने आ, क्यों बाई किया और आपने बाई जो किया उसका आ, टारगेट कहाँ तक रहेगा। अगर दो पॉइंट्स आपके क्वेश्चन के आंसर आपके पास है तो आप जरूर उस कंपनी के ऊपर काम करिए। जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, जब मैंने यहाँ पे बाई करने का डिसीजन लिया था, मेरे पास दो क्वेश्चन का आंसर था। क्यों मैं बाई कर रहा हूँ? क्योंकि मुझे एक पैटर्न्स दिखा। इसका सिर्फ यही कारण नहीं है, फंडामेंटल भी मैंने चेक किया, फाइनेंशियल भी चेक किया, वो भी ठीक ठाक था। तो मैंने फर्स्ट क्वेश्चन का मुझे आंसर मिला। दूसरा क्वेश्चन मेरा टारगेट कहाँ पे होगा, तो मैंने जब इस लेवल को मार्क, मार्किंग किया तब मेरा टारगेट भी निकल गया है। तो मेरे दोनों क्वेश्चन का आंसर मुझे मिला था, इसलिए मैंने टेल लिया। तो हमेशा आपको सारी चीज़ों को स्टडी करके ही काम करना होगा, तभी आपको पता चलेगा एक्चुअली आपको करना क्या है। तो इस कंपनी के ऊपर एक न्यूज़ भी है, चलो वो, वो भी आपको दिखाता हूँ। देखिए इंडिया CESC जो है hit record high on reported of power traffic hike. मतलब क्या है, जो लगातार जो भागते चले जा रहे थे उसके पीछे रीज़न भी था। तो दो रीज़न के कारण के बाद भी एक रीज़न एक्स्ट्रा ऐड हो गया कि पावर का जो कंजप्शन है वो लगातार बढ़ते चले जा रहे हैं, मतलब ट्रैफिक बहुत ज़्यादा आ रहा है, मतलब बहुत ज़्यादा कस्टमर आ रहा है पावर को कंज्यूम करने के लिए। तो डिमांड ज़्यादा होगा तो चार्जेस भी ज़्यादा होगा और रेवेन्यू भी ज़्यादा आएगा और प्रॉफिट भी अच्छा खासा होगा। तो यही कारण के वजह से मैंने ट्रेड लिया था। तो हमेशा मैं आपको बोलता रहता हूँ कि प्लीज़ आप काम करने से पहले आप ये सारे चीज़ों को एक बार डीपली रिसर्च करके काम करना। तो नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है एक्साइड इंडिया लिमिटेड। तो एक्साइड के ऊपर लगातार एक करेक्शन देखने को मिला, क्योंकि एक टॉप लेवल में जाने के बाद हायर लेवल से एक शूटिंग स्टार जैसे कैंडल बने। तो कोई भी टॉप लेवल्स में अगर शूटिंग स्टार जैसे कैंडल बने, जैसे यहाँ पे बने हैं, तो शूटिंग स्टार जैसे कैंडल बने, उसके बाद देखिए उसके नीचे ध्यान दीजिएगा, शूटिंग स्टार कैंडल के नीचे अगर नेक्स्ट कैंडल क्लोजिंग हुआ और वो भी रेड कैंडल के साथ, तो सोचना एक बड़ा करेक्शन देखने को मिल सकता है। और वो करेक्शन कहाँ तक आ सकते हैं, जिसका स्ट्रांगली सपोर्ट लेवल है, उसी सपोर्ट लेवल के आसपास आने का चांसेस रहेगा। क्योंकि इतना बड़ा लंबा जर्नी हो चुके हैं, कभी ना कभी तो प्रॉफिट बुकिंग होगा। तो प्रॉफिट बुकिंग तो स्टार्ट हो चुके हैं। तो मुझे लगता है जो सिचुएशन बना है वो धीरे धीरे करके नीचे आने का चांसेस है। तो एक साइड के ऊपर दो रुपी दो रुपीज़ करके कंपनी डिविडेंड अनाउंसमेंट कर चुके हैं और वो भी twenty second of July company आपको दो रुपीज़ करके डिविडेंड देने वाला है। जो लोग डिविडेंड पाना चाहते हैं तो इस कंपनी के ऊपर पहले से ही आपको निवेश होना चाहिए, तभी आपको डिविडेंड मिलेगा। और फाइनली इसका रिजल्ट भी आने वाला है थर्टीन ऑफ जुलाई। तो जो लोग आ, मतलब इसका इसके ऊपर इस कंपनी के ऊपर एक्स्ट्रा बेनिफिट पाना चाहते हैं तो उससे पहले आपको रिजल्ट को देखना पड़ेगा। रिजल्ट कैसे देखने को मिलेगा उसी के बेसिस में कंपनी के ऊपर फिर से जर्नी हो सकता है। तो फिलहाल के लिए एक साइड के ऊपर मेरा कोई ट्रेडिंग और इन्वेस्ट मतलब इन्वेस्टमेंट तो है, ट्रेडिंग कोई नहीं है, क्योंकि कंपनी के ऊपर कोई भी पैटर्न्स नहीं बना। दूसरी बात, जल्द से जल्द रिजल्ट भी आने वाला है, तो रिजल्ट आने के बाद ही क्लियर कट मुझे एक विजन मिलेगा कि एक्चुअली कंपनी के ऊपर क्या करने वाला हूँ। क्योंकि दो जो बड़े प्लेयर्स के ऊपर कंपनी को प्रोजेक्ट मिला, लिथियम आयन बैटरीज का, और उसके कारण कंपनी के ऊपर अच्छा खासा बूस्ट देखने को मिला था। ये जो लंबा जर्नी हुआ था उसी के कारण के बेसिस में। तो मैं जरूर कहूँगा कि कंपनी को प्रोजेक्ट मिल गया, इसका मतलब कंपनी रॉकेट बन गया, वो बात तो सही है। तो प्रोजेक्ट तो मिला है, प्रोजेक्ट तो अभी तक इनिशिएट तो नहीं हुआ, और प्रोजेक्ट इनिशिएट होने के बाद ही कंपनी के पास रेवेन्यू आएगा। देखिए, मान के चलिए आपका एक बिजनेस है, आपको मान के चलिए कोई आ, कोई कस्टमर ने एक लाख का ऑर्डर दिया, आपका एक छोटा सा दुकान है और आपको एक लाख का ऑर्डर दिया, तो एक लाख का ऑर्डर मिल गया कि आप आप तो खुश हो गए, मगर आपको सही में क्या पैसा आया? बिल्कुल नहीं। आप जब उस टाइम टू टाइम उस कस्टमर को प्रोडक्ट को डिलीवरी करेंगे, उसके बाद जब वो फुल पेमेंट करेंगे तब आपके प्रॉफिट होगा। तो मान के चलिए आपको एक साल के बाद आपको पैसा मिल रहा है, तो प्रॉफिट तो होगा, मगर आपके पैसा वहाँ पे मतलब आपके जेब में नहीं आएगा, तो कैश फ्लो आपके नेगेटिव दिखेगा।
तो आपका बिजनेस में दिक्कत तो होगा ही। तो इस चीज़ों को पहले समझना पड़ेगा। तो जो लोग प्रोजेक्ट मिल, मिल रहा है इसको देखकर खुश हो रहा है, उसको देखकर खुश नहीं होना है। प्रोजेक्ट करने के बाद कंपनी के हाथ में कितना रेवेन्यू, कितना प्रॉफिट जनरेट है वो देखना जरूरी है। तो फिलहाल के लिए कंपनी के साल भर के डेटा दिखा दो तो कंपनी का सेल्स का आंकड़ा पॉजिटिव हो रहा है और कंपनी का प्रॉफिट का आंकड़ा भी पॉजिटिव हो रहा है। एक अच्छी बात है जो कंपनी को आगे बढ़ाने के लिए काफ़ी रहेगा। तो मैं EXIDE के ऊपर बुलिश हूँ, आपके क्या ओपिनियन है जरूर मुझे कमेंट्स करना। हाँ, फिलहाल के लिए मेरा कोई ट्रेड नहीं है, जब कोई ट्रेड बनेगा तो मैं आपके साथ जरूर शेयर करूंगा। नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में बात करूँ, उसका नाम है रियल इको एनर्जी लिमिटेड, जो एक छोटा सा कंपनी है, सिर्फ 68 करोड़ का कंपनी है और कंपनी ने धमाका परफॉर्मेंस तो किया क्योंकि इसका लो था 23 और इसका हाई हो गया था अराउंड 39। तो ओवरऑल इस कंपनी के ऊपर जो बैलेंस शीट है उसके बारे में चर्चा करूँ तो कंपनी एक के बदले 5 शेयर देने जा रहा है, वो भी SPLIT के हिसाब से। तो SPLIT कंपनी देने वाला है, एक के बदले 5 शेयर देने वाला है क्योंकि कंपनी का फेस वैल्यू 10 रुपया था। अभी कंपनी बता रहे कि दस, दस रुपया फेस वैल्यू को वो 5 रुपये करने वाले हैं। तो कब आएगा वो डेट अभी तक मेंशन नहीं किया गया, तो जब डेट आएगा तो मैं आपके साथ जरूर शेयर करूंगा। सिर्फ अपडेट था, मैं आपके साथ शेयर किया हूँ। वीडियो में जानकारी अगर अच्छा मिले तो प्लीज़ लाइक कर लेना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। मिलते नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।